नमस्कार मैं हूँ श्पेता जहा, साख चिक में आपका स्वागत है सोचल मीडिया के जमाने में सूचनाओं को मानो पंक लग गए हैं कोई तस्वीर हो, विडियो हो या फिर कोई भी खबर पुलिट की रफ्तार से पूरी दुनिया में पहुंच जाती है लेकि सही जानकारियां अगर तेजी से पहले तो ये अच्छी बात है लेकिन अगर गलत सूचनाओं और अफ़ाएं तेजी से पहले तो इसके गंभीर परिणाम हो सकते हैं लेहाज़ा सूचनाओं, तस्वीरों और विडियों का साक्चिक जरूरी हो जाता है आज ऐसे ही हम दो ख़बरों की परताल करेंगे सबसे पहली खबर, हम उस वाइरल तस्वीर की परताल करेंगे जिसके जरीए ये दावा किया जा रहा है कि वर्ल्ड कप में अफगानिस्तान के खलाफ दमाकेदार डबल सेंचुरी जड़ने के बाद आस्ट्रेली आई ओल राउंडर गलेन माक्सवल ने मास्टर ब्लास्टर सचिन तंदल करके पैर्च हुए वहीं दूसरी खबर में हम एक ऐसे वीडियो का सच दिखाएंगे जिसके जरीए ये दावा किया जा रहा है कि गाजा में घुसते ही इस्रेली टांक के चीथड़े हो गए तो चलिए शुरू करते हैं सांक्षिन सोशल मीजिया पर एक तस्वीर वाइरल हो रही है जिसमें दावा किया जा रहा है कि अफगानिस्तान के खलाफ तूफानी डबल सेंचुरी जड़ने के बाद साथ नौंबर को क्रिकेट वर्ल्ड काप के एक मुकाबले में उस्टेलिया ने अफगानिस्तान को एक लोमांचक मुकाबले में माद दी थी दोसो बान बे रनों का पीछा करने उतरे उस्टेलिया ने एक समय बान बे रनों पर साथ विकेट खो दिये थे लेकिन ग्लेन मैक्सवेल के दोहरे शतक ने अफगानिस्तान के जबड़े से जीच छीन ली बुरी तरह चोटील होने के बावजुद मैक्सवेल ने धुआधार डवल सेंचुरी जड़ी थी इस पारिक बाव सोशल मेडिया पर मैक्सवेल की एक तस्वीर वारल है जिसमें वो पूर्व क्रिकेटर सचीन तेंदूलकर के पैट छुते हुए दिख रहे हैं एक फेस्वुक यूजर ने इस तस्वीर को शेयर करते हुए क्रेप्शन में लिखा कि ग्लेन मैक्सवेल ने 201 रन बनाने के बाद क्रिकेट के भगवान सचीन तेंदूलकर के पैट छुए वारल तस्वीर में क्लैप्शन के नीचे भारती संस्क्रिती भी लिखा है साथ नवंबर को अफगानिस्तान के खिले गए मैच्च में आस्ट्रेलिया ऑल राउंडर ग्लेन मैक्सवेल ने तूफानी बले बाजी की थी जो जीत नामुम्किन लग रही थी उसे मैक्सवेल ने अपनी तूफानी पारी के बदौलत आसान बना दिया दोरा शतक ठोक अफगानिस्तान की जीत की उमीग को चकना चूर कर दिया इस पारी के बास सोशल मीडिया पर ये तस्वीर जो आपको हम दिखाने जा रहे हैं वारल हो रही है देखें ये तस्वीर जिसमें की मैक्सवेल सचिन तिंदुलकर के पाउँ छू रहे हैं इसमें साफ तौर पर आप देख सकते हैं ऐसे में इस वारल तस्वीर का सच और जो जानना जरूरी हो गया था क्योंकि अगर ग्लेन माक्सवेल ने ऐसा किया होता तो ये खबर हर मीडिया आउटलिस में सुर्खियों में नजर आती लेकिन ऐसा कहीं देखने को नहीं मिला था अब आप अपनी टीवी स्क्रीन पर दो तस्वीर देखेंगे ये दो तस्वीरे आप देख सकते हैं सचिन पंदुलकर ने एक ही तरह की टीशिर्ट इसमें पहन रखी है दोनों में आप स्ट्राइप्स वाली टीशिर्ट देख सकते हैं सचिन की तो वारल फोटो और सर्च के दौरान एक आधिकारिक वेबसाइट में मेरी तस्वीर में सचिन पंदुलकर ने एक ही तरह की टीशिर्ट पहने ही है और साथ ही दोनों ही फोटो में सचिन के खड़े होने का अंदाज चेहरे का जो हाव हाव है यानि की बोडी लांग्विज पूरा जो पोश्चर है वो एक ही जैसा इसमें नजर आ रहा है अब मतलब तकनीक का सहारा लेकर तस्वीर को तैयार किया गया है ऐसे में हमारे सामने को सवाल खड़े हुए जिसमें की पहला सवाल हमारा ये था कि वार्यल तस्वीर के पीछे दरसल असली कहानी क्या है और दूसरा सवाल हमारा था कि कहीं एडिटेट तस्वीर को जान बोज़कर वार्यल तो नहीं किया गया ये जानना बहुत जरूरी था क्या निकल कर आया ये बताते हैं जब हमने इस वार्यल तस्वीर को गूगल लेंस के मदद से सर्च किया तो कई सारी रिपोर्स मिली जिसके जरी ये जानकारी मिली कि वार्यल तस्वीर में जिस टी-शट को पहने हुए सचिन तेंदुलकर नजर आ रहे हैं इस दोरान हमें एक रिपोर्ट में सचिन की एक तस्वीर मिली जो वार्यल तस्वीर से हूब हूब मिल रही थी अलग था तो बस मैक्सवेल की जग़ा अफगानिस्तान का फिलाड़ी इसके बाद हमने दोनों तस्वीरों को एक साथ रख कर मिलाया तो पाया थी वार्यल फोटो और सर्च के दोरान वेबसाइट में मिली फोटो में सचिन तेंदूलकर ने एक ही तरह की टीशिट पहनी है और साथ ही दोनों की फोटो में सचिन के खड़े होने का अंदाज, चेहरे के हाव भाव और शरील का पौश्यर एक ही है दोनों तस्वीरों में बस अफगानिस्तान की क्रिकेटर को हटा कर ग्लेन मैक्स्वल की फोटो को सफाई से लगाया गया है उस तरह हमारी पड़ताल से ये साफ हो गया कि वार्यल फोटो को एडिट किया गया है सचिन तेंदूलकर ने औस्टेलिया से मैच के पहले अफगानिस्तान की टीम से मुलाकाद की थी असली तस्वीर उसी दोरान की है टीम फैब चेक गुड निउश टूडे